प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी ये सबसे इंपॉर्टेंट एक चीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है जो बहुत ज़रूरी है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस को क्रैक करने के लिए, चाहे वो आईआईटी हो, चाहे कैट हो, चाहे इस तरह का कोई भी जो टफ कंपटीशन है, ठीक है। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी में अगर किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, अब यहाँ पे ये जो प्रॉब्लम है ये सब्जेक्ट से रिलेटेड है, जो फिजिक्स का होगा, मैथ्स का होगा, केमिस्ट्री का होगा, ठीक है। तो इसके तीन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हैं, ठीक है। फर्स्ट क्या है? कॉन्सेप्ट्स, ठीक है। सेकंड क्या है? अप्रोच। थर्ड क्या है? कॉन्फिडेंस, ठीक है। अब हम लोग इसमें देखते हैं कि किस तरह से हम अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी बढ़ाएंगे, ठीक है। एक एक पॉइंट्स पे हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि भाई जो कॉन्सेप्ट्स की बात करते हैं, है ना, कॉन्सेप्ट्स तो होना ही चाहिए। अब उसके बाद की बात कर रहे हैं, कॉन्सेप्ट पता है आपको, एक बार हमने कॉन्सेप्ट सीख लिया, देन प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी कैसे बढ़ाएंगे। कॉन्सेप्ट्स ठीक करने के लिए ये इजी लेक्चर आप देखिए, इसमें जो भी टॉपिक है, जो भी चाहिए आपको, आप उस रिक्वायरमेंट भेजिएगा, वो भी मिल जाएगा, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट्स तो ठीक कर लीजिए, और एक बार कॉन्सेप्ट्स ठीक हो जाए तब जिस चीज़ की ज़रूरत है, जो अप्रोच बहुत तगड़ा कर देगा आपका, ठीक है, कि भी एकदम जिससे कि भी आपका स्ट्राइक रेट ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट जैसा हो जाएगा। तो उसके लिए हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, डिस्कस करेंगे, कुछ अप्रोच सीखेंगे, ठीक है ना। देन अपने आप कॉन्फिडेंस बनने लग जाएगा। तो यहाँ पे जो हमें सीखना है, समझना है, वो अप्रोच, और अप्रोच डेवलप करने के लिए, एबिलिटी, प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी बढ़ाने के लिए पजल सॉल्विंग एक बहुत ही शानदार तरीका है, ठीक है। तो आप देखिए, एक मैं बहुत बढ़िया सा एक पजल लेता हूँ और उसको किस तरह से हम लोग सॉल्व करते हैं और वहाँ से एबिलिटी हमारी कैसे एनहांस होएगी, वो चीज़ समझेंगे हम लोग, ठीक है। तो देखिए आप, अगर हम लोग देखें कि भाई एक ही क्वेश्चन, एक पजल है, place ten coins, place ten coins in such a way that they lie in five straight lines and on each lines there are four coins, ठीक है। अब देखना, इसको समझना, जब भी कोई प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं हम लोग तो सबसे पहले क्वेश्चन को समझते हैं, ऑब्जर्वेशन की बात आती है कि ऑब्जर्व करिए कि पूछा क्या जा रहा है, देन उसके बाद कैसे आगे बढ़ेंगे वो सारे पॉइंट्स देखते जाएंगे, ठीक है। तो देखिए क्या कह रहा है, टेन कॉइन्स, ठीक है, उसको अरेंज करना है, प्लेस करना है, ठीक है, in such a way that they lie in five straight lines, मतलब कुछ स्ट्रेट लाइंस हैं और वो नंबर गिवन है, वो कितने लाइंस हैं, फाइव लाइंस हैं। तो मान लो अगर एक लाइन ऐसा हमने देखा है तो ऐसे ऐसे फाइव लाइंस हैं हमारे पास, ठीक है। जो हमारे पास लाइंस हैं वो फाइव लाइंस हैं और इन लाइंस पे उसको प्लेस करना है, ठीक है, लाइक ऐसा देखिए, इस तरह से, जैसे ये हो गया, फिर रख दिया हमने दो तीन ऐसा। In five straight lines and on each lines there are four coins. और फाइनली क्या देखे कि हर लाइन पे फोर कॉइन्स आ जाए, तो एक प्रॉब्लम बन गया ये, क्योंकि भाई सीधे तौर पे देखो तो आपके पास फाइव लाइन्स है और सभी लाइन्स पे चार चार कॉइन्स चाहिए, तो भाई कुल मिला के हमें ट्वेंटी कॉइन्स चाहिए होगा, but we have only ten coins. ठीक है, अब यहाँ से कॉन्सेप्ट है हमें पता, क्योंकि हमने एक बहुत सिंपल सा एक एप्लीकेशन लिया हुआ है कि भाई कॉइन को रखना है तो कॉइन को कैसे रखेंगे हमें पता है, इसका कॉन्सेप्ट पता है। तो जब हम फिजिक्स में जाएंगे तो कॉन्सेप्ट सीखेंगे, लॉज ऑफ मोशन हो या फ्लूइड मैकेनिक्स हो, हीट हो, थर्मोडायनेमिक्स हो, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स हो, ऑप्टिक्स हो, तो कॉन्सेप्ट जब एक बार पता लग गया then मतलब क्या यूज़ करना है, टूल्स पता है, कॉन्सेप्ट यही तो बताता है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए अब अप्रोच में क्या करना पड़ेगा भाई, एक लाइन पे चार कॉइन्स चाहिए हमें, ठीक है, और पांच लाइन्स हैं तो ऐसे तो ट्वेंटी हो जाएगा। तो अब ये करेंगे कि ये तभी पॉसिबल है भाई जब एक कॉइन जो हमने एक लाइन पे रखा है इसकी इफेक्टिव वैल्यू वन बाई टू हो जाए। ठीक है, अगर इसकी इफेक्टिव वैल्यू वन बाई टू हो जाए तभी तो ये कुल यहाँ पे देखोगे वन टू थ्री फोर, अगर टोटल नंबर देखें तो फोर कॉइन्स हैं, बट इसकी इफेक्टिव वैल्यू कितनी आएगी, four into one upon two, मतलब ये टू हो जाएगा। तो इस तरह से कर सकते हैं। तो ये one by two effective value लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस कॉइन को दो लाइंस से शेयर करना पड़ेगा। तो आप इसमें ऐसा करिए, वीडियो पॉज करिए, पॉज करके आप खुद से ट्राई करिए, then उसके बाद आप अगर होता है तो आप चेक कर लीजिए आंसर, नहीं होता है तो सॉल्यूशन देखिए आप। ठीक है, तो देखिए हम लोग क्या करेंगे इसमें, जैसे हमने खींच दिया, देखो एक लाइन ऐसा खींच दिया, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, दूसरा लाइन जो है मैंने कुछ ऐसा ले लिया। ऐसा करने से क्या हो गया कि जो कॉइन था अगर मैं इसको कॉर्नर पे प्लेस कर दूं तो इसकी वैल्यू वन बाई टू हो गई। In fact each and every coins को हमें ऐसा ही रखना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पे भी इस कॉर्नर पे भी जो कॉइन होगा ये भी दो के साथ शेयर करना चाहिए, इस कॉर्नर पे जो होगा उसको भी क्या होना चाहिए, दो के साथ शेयर करना चाहिए। लिख सकते हैं ना, देखते जाइए। अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, देखो ये तो दो के साथ शेयर कर रहा है, ये नहीं कर रहा है तो उसको मैंने ऐसा खींच दिया। ठीक है, देखिएगा ऐसा लिख सकते। अब दो के साथ ये भी शेयर कर रहा है, फिर ये एक के साथ है तो इसको भी मैंने ऐसा खींच दिया, अब ये दो भी दो के साथ शेयर करने लग गया। ठीक है, फिर इसको मैंने ऐसा खींच दिया, पांच लाइंस खींच दिए हमने, ठीक है ना, पांच लाइंस खींच दिए और ये कॉइन्स फिट किया हमने यहाँ।
देखो, ठीक है, ये भी दो के साथ शेयर कर रहा है। यहाँ पे भी कॉइन्स रखेंगे, एक कॉइन रखेंगे तो ये दो के साथ शेयर करेगा। यहाँ पे कॉइन रख दिया, ये भी क्या करेगा, दो के साथ शेयर करेगा। यहाँ पे रख दिया, यहाँ पे रख दिया, इधर रख दिया, फाइनली यहाँ पे रख दिया। अब आप सॉल्यूशन चेक कर लीजिएगा। सॉल्यूशन चेक करेंगे तो फाइव लाइन्स है, सब पे देखो चार चार है और टोटल जो नंबर है वो टेन होगा। Five one two three four five one two three four five लिख सकते। ऐसा एक और अरेंजमेंट आप बना सकते हैं, ठीक है। मतलब करना यही है, जो अप्रोच है वो यही है, ठीक है ना। देखना अगर हम लोग अप्रोच की बात करें तो वो बिल्कुल ऐसा ही है। ये दो खींच दिया, ऐसा लिखने से क्या होगा, कॉइन हम लोग यहाँ पे पुट कर सकते जो दो के साथ शेयर कर रहा होगा, ठीक है। फिर यहाँ पे रख दिया, ये दो के साथ शेयर कराना है, देखिएगा ये लिख सकते, लिखना। फिर यहाँ से इसको ऐसा खींच लो, दो के साथ शेयर हो गया, इसको खींच लो ऐसा, दो के साथ शेयर हो गया, लिख सकते। मतलब क्रॉस कराना है हमें हर जगह पे। पांच लाइंस खींच दिया हमने, ठीक है। अब देखो यहाँ से देखना, समझना, ये ये हो गया ऐसा, ये। तो देखिए आपके पास पांच डिफरेंट लाइंस हैं और टेन कॉइन्स हैं, ठीक है। और सभी लाइन पे देखिए चार चार हो गए, यहाँ पे देखो कर सकते। तो ये पजल आपने शायद अपने इसको ट्राई किया होगा, पहले वीडियो पॉज कर लेना था बीच में, उसके बाद ट्राई करना था। तो ये जो तरीका है यहाँ से क्या होगा, बहुत इंटरेस्टिंग होता है। तो इस प्रोसेस में क्या करते हैं ना, आप दिमाग लगाते हैं, दिमाग की एक्सरसाइज होती है, नहीं दिमाग बढ़ाने के लिए हम लोग बॉर्नवीटा पीते हैं, तरह तरह की चीज़ें लिखते हैं, बट एक्सरसाइज तो चाहिए ना, जिससे दिमाग की एक्सरसाइज हो, जहाँ से क्या हो, शार्पनेस जो कहते हैं ना, एप्लीकेशन जो है वो इंक्रीज हो, वो एनहेंस हो, ठीक है। तो ये बहुत बढ़िया तरीका होता है पजल सॉल्व करने की आदत डालिए, इससे प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी एकदम से बढ़ेगी और इससे कॉन्फिडेंस आ जाएगा, ठीक है। तो जो तीन कंपोनेंट्स हैं, कॉन्सेप्ट्स, ठीक है, अप्रोच, ठीक है, एंड कॉन्फिडेंस। तो कॉन्सेप्ट्स तो आप वीडियोज़ से देखिए, मतलब जितने भी वीडियोज़ हैं वो बिल्कुल मतलब बेसिक से उसको एक्सप्लेन करते हुए जो कॉन्सेप्ट्स है जहाँ पे जिसको अप्लाई किया जा सकता है उसको सिखाया गया है। तो आप देखिए इस चैनल पे है, अप्रोच डेवलप होता चला जाएगा क्योंकि प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी बढ़ेगी अब जैसे जैसे पजल सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। और जब ये दोनों काम करेंगे तो कॉन्फिडेंस अपने आप बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। तो इस सीरीज़ में हम लोग अलग-अलग पजल्स सॉल्व करते रहेंगे। जैसे नेक्स्ट लेक्चर के लिए जो नेक्स्ट वीडियो आना है इस पे पजल सॉल्विंग पे जो प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी बढ़ाएगा, तो मैं हिंट दे दे रहा हूँ कि जैसे सिक्स पॉइंट्स हैं हमारे पास, ऐसा we have six points, ठीक है, और आपको स्ट्रेट लाइंस खींचने हैं चार बार, जैसे आप वन टू थ्री फोर, मतलब जहाँ पे आपका स्टेप ख़त्म हो रहा है वहीं से दूसरा स्टेप शुरू करना है, फिर वहाँ से तीसरा और तीसरे से फिर चौथा, मतलब चार लाइंस खींचनी है आपको और उन सिर्फ चार लाइन से इन सारे पॉइंट्स को कवर अप करना है। मतलब जैसा ये मैं एक अटेम्प्ट ले रहा हूँ, ये ऐसा गए वन टू थ्री फोर, ऐसा खींच लिया, बट एक बच गया। तो ऐसा ही कुछ आपको करना है और ऐसा करना है कि ये सिक्स का सिक्स जितने भी पॉइंट्स हैं सभी इस लाइन पे आ जाए, मतलब उसको क्रॉस किया जाए। ठीक है, तो नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका सॉल्यूशन डालूंगा। ठीक है, तो ये देखिए पजल सॉल्व करते रहिए, पजल सॉल्व करने से क्या होगा, प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी बिल्कुल बढ़ जाएगी। ठीक है ना, तो मेरे ख्याल से अगर आपको पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर भी कर सकते हैं इसको। ठीक है, सब्सक्राइब तो कर ही लीजिएगा ताकि वो, अ, टाइम टू टाइम जैसे मतलब वीकली या विद इन, अ, थ्री डेज़ और फाइव डेज़ के अंदर मैं अगला, अ, पजल इसमें अपलोड करता रहूँगा। ठीक है।